Hello everyone, welcome back to my channel triple seven soul tarot में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं, अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी मैं रीडिंग कर रही हूँ। आज सुबह से मैंने PARTNER की फीलिंग्स पर कोई रीडिंग नहीं की है और आप लोगों को जानना होता है आपके PARTNER कैसा feel कर रहे हैं। तो मैं अभी जो रीडिंग कर रही हूँ उसका टॉपिक ही यही है कि आपके PARTNER राइट now आपको लेकर कैसा feel कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं, कैसी फीलिंग है आपको लेकर, ठीक है, और दिल से क्या सोच रहे हैं आपके बारे में राइट now, ठीक है, बिल्कुल अभी अभी की फीलिंग हम पता करने की कोशिश करेंगे। उनके दिल में, दिमाग में कैसी फीलिंग्स है, क्या चल रहा है आपको लेकर और क्या आपको मैसेजेस वो देना चाहेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं रीडिंग बिना देर करें और देखते हैं क्या आता है। तो ये जनरल रीडिंग है, हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट करे, हो सकता है ना करे, so please keep an open mind. And ये रीडिंग टाइमलेस भी है, तो जब भी आप यहाँ तक पहुँचे आप देख सकते हैं। कंपैटिबिलिटी, ओके, पहला कार्ड है compatibility, distorted masculine, spiritual maturity, spiritual maturity and commitment. Wow, compatibility के साथ कमिटमेंट का कार्ड है। Creativity, hmm, wow, dating and distorted feminine, दोनों एक जैसी एनर्जी में हो क्या इस टाइम? ओके, फिलहाल एक चीज अच्छी दिखी मुझे, यहाँ पर जोड़ा है, ठीक है, ये हंस होते हैं, हंस का जोड़ा। यहाँ पर आप दोनों हो, यहाँ पर आप दोनों हो, यहाँ पर भी आप दोनों हो और यहाँ पर भी आप दोनों हो, ठीक है। तो एनर्जीज आप दोनों की एक दूसरे के साथ मैच कर रही है और आप दोनों एक दूसरे की वाइब फील कर सकते हो। सेम हो अभी, देखो डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन और यहाँ से डिस्टॉर्टेड फेमिनिन का कार्ड है। लगता है एक दूसरे के बिना बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा है, मतलब ये सेपरेशन अब बर्दाश्त नहीं हो रहा है आप लोगों से, ऐसा लग रहा है मुझको। आप दोनों टूट रहे हो अंदर ही अंदर, या फिर ये कह सकते हो कि बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हो, बहुत ज़्यादा याद आ रही है आप दोनों को एक दूसरे की, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। कंपैटिबिलिटी आप दोनों के बीच में है, ऐसा आपके पर्सन भी मानते हैं कि आप दोनों के बीच में कंपैटिबिलिटी है।
ये जो सेपरेशन फ़ेज़ आप दोनों के बीच में चल रहा है, ये आप दोनों को बहुत कुछ सिखा रहा है। आप डे बाय डे आपका जो लेवल है वो अप हो रहा है, आप अपनी स्पिरिचुअल जर्नी में बहुत आगे बढ़ रहे हो, डिवाइन आप दोनों को देख रही है और डिवाइन मुझे लगता है कि डिवाइन आपको अब एक करने की भी कोशिश करेगी, ठीक है, ऐसा भी मैं देख रही हूँ। दोनों क्रिएटिव दिख रहे हो काफ़ी, मुझे लगता है दोनों आर्टिस्ट हो सकते हो, फिर चाहे पेंटिंग बनाते हो या म्यूजिक कंपोजर हो या डांसर हो, इंटीरियर डिज़ाइनर हो, पर कुछ ना कुछ आर्ट से रिलेटेड आपका है कुछ ना कुछ कनेक्शन आर्ट के साथ। तो फिलहाल आपके जो पर्सन हैं ये डेफिनेटली आपके साथ कंपैटिबिलिटी भी फील कर रहे हैं, आपको कमिटमेंट देने के बारे में भी सोच रहे हैं, लेकिन इस पर्सन के अंदर डिसेप्शन है, ये खुल के सामने नहीं आते आपके सामने। इसकी जो फीलिंग्स है मैं बता रही हूँ, ये कंपैटिबिलिटी भी देख रहे हैं आपके साथ और इसको कमिटमेंट देने का भी मन है, लेकिन देंगे नहीं क्योंकि डिसेप्शन है इसके अंदर इस टाइम राइट now. और ये इसलिए भी नहीं देंगे, देखो मन में तो चलता बहुत कुछ है, एक्शन लेना पड़ता है। तो अभी अगर डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन की एनर्जी में है तो एक्शन नहीं लेंगे, लेकिन ये आपके साथ कंपैटिबिलिटी भी देखते हैं, काफ़ी ज़्यादा अपनी लाइफ ये भी देख रहे हैं कि अगर आप इसकी लाइफ में हो तो काफ़ी क्रिएटिविटी आएगी, ठीक है। इसका मन भी कर रहा है आपको डेट करने का, नो डाउट कि इसका मन नहीं कर रहा है, इसका मन है कि आपको डेट करे, आपके साथ टाइम स्पेंड करे, क्योंकि आप, आप इसको यूनिक लगते हो, ठीक है, इसीलिए। और फिर आपके साथ एक स्पिरिचुअल कनेक्शन भी है। फिलहाल आप दोनों ही इस टाइम डिस्टॉर्टेड एनर्जी में हो, यहाँ से ये डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन की एनर्जी में है, आप, आप भी यहाँ से डिस्टॉर्टेड फेमिनिन की एनर्जी में दिख रहे हो। ये जो टाइम है ना, ये सेपरेशन और अवेकनिंग का टाइम है। आप दोनों सेपरेट हो लेकिन आप दोनों की अवेकनिंग अच्छे से हो रही है, इनर वर्क अच्छे से कर रहे हो, क्योंकि आप डे बाय डे ना आपका जो लेवल है वो अप हो रहा है, ठीक है। और डिवाइन आपको देख रही है तो हो सकता है बहुत जल्द जजमेंट भी कर दे आपके साथ, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। चलिए अभी टैरोट से देख लेते हैं यहाँ से क्या आता है आपके लिए, क्या सोच रहे हैं, कैसा फील कर रहे हैं आपके पर्सन, यहाँ से क्या आता है। Let's see. Okay, six of cups and page of wands. Okay, knight of wands. कुछ के केस में हो सकता है एक्शन ले लें ये पर्सन, क्योंकि एक्शन का कार्ड आ गया, किंग ऑफ सोर्ड्स। ये किसी से ना पूछेंगे इन्हें क्या करना चाहिए, एडवाइस लेंगे, और मुझे लगता है जिससे लेंगे ना वो शायद इस कनेक्शन के फेवर में नहीं है, ऐसा भी मैं देख रही हूँ। एस ऑफ वैंड्स, बड़ा भाई हो ओ wow ace of pentacles two aces oh wow guys तो ट्रिपल वन आ गया यहाँ पे। और देखो जस्टिस ओके कोई भड़काए चाहे कुछ भी करे, ये पर्सन ना न्यू बिगनिंग करना चाहेंगे आपके साथ। ये ट्रिपल वन ये इन सबके नंबर वन होते हैं, ठीक है? ये ट्रिपल वन है। Ace of wands ace of pen pentacles and ace of swords ace of swords बता रहा है कि ये पर्सन कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है? क्योंकि ये आपको ब्लेसिंग्स मानते हैं। डिवाइन डिवाइन की तरफ़ से भेजा हुआ एक बहुत बड़ा गिफ्ट है। आप आप एक गिफ्ट हो इस पर्सन के लिए। और देखो एस ऑफ़ वैंड्स का मतलब है बहुत ज़्यादा रोमांटिक फीलिंग्स अट्रैक्शन केमिस्ट्री आप दोनों के बीच में है। तो ये पर्सन एक्शन ले सकते हैं बहुत जल्द। ऐसा मैं देख रही हूँ। और ये आपके साथ एक सोलमेट कनेक्शन भी फील करते हैं। देखो आप दोनों के बीच में कन्फ्लिक्ट आया हुआ है, लेकिन ये कन्फ्लिक्ट रिजॉल्व होने के चांसेस हैं। ठीक है टाइम के साथ साथ जब न्यू बिगनिंग होगी आप दोनों के बीच में, ये कन्फ्लिक्ट भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि आप दोनों के बीच में सोलमेट कनेक्शन दिख रहा है। पास्ट लाइफ लवर्स भी रहे हो आप दोनों। ठीक है, ऐसा भी मैं यहाँ देख पा रही हूँ। और देख लेते हैं कुछ एक्स्ट्रा हमें पता चलता है तो यहाँ से। वाओ स्पिरिचुअल यूनियन अब ये पर्सन ना जैसा आप सोच रहे हो ना सेम आपकी तरह ही सोच रहे हैं आपके लिए। प्यार तो करते हैं गाइज़ आपसे नो डाउट ये पर्सन आपको मिस कर रहे हैं, प्यार भी करते हैं आपसे। वाओ फिर से देखो, बहुत ज़्यादा पैशनेट हैं ये आपको लेकर। अट्रैक्शन होता है इसको रोमांटिक फीलिंग्स हैं। हम्म सैक्रल चाक्रा काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन फील कर रहे हैं गाइज़ मैं हर कार्ड से यही मुझे मैसेज मिल रहा है कि ये पर्सन आप, आपको लेकर काफ़ी ज़्यादा याद करते हैं और काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्शन केमिस्ट्री फील कर रहे हैं आपके साथ इस टाइम एक्सेलरेटेड मोशन इसको ना आपको कांटेक्ट करना है या आपको मैसेज वगैरह कर सकते हैं आने वाले टाइम में। चांसेस हैं कि ये मैसेज कर लेंगे। इंट्यूशन इसकी बहुत हाई है आपको लेकर और ये पर्सन सच में आपको लेकर काफ़ी सीरियस हैं इस टाइम। बहुत सोच रहे हैं ये, बहुत ज़्यादा आप आप इसके दिमाग में हो पूरा टाइम। और ये अपनी लाइफ में आपको पाने के लिए पूरी तरीके से बैलेंस बनाने की भी काफ़ी कोशिश कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं। फ़िलहाल ये आपको लेकर काफ़ी ज़्यादा ना रोमांटिक फीलिंग, सेक्सुअल अट्रैक्शन बढ़ रहा है इस पर्सन का। रिग्रेट है इसको, क्यों छोड़ दिया आपको? और इसको इस बात का रिग्रेट है कि ये पास्ट को चेंज नहीं कर सकते।
I can not change the past. Okay, दो कार्ड्स हैं, चेंज, लेकिन ये अब चेंज लाएंगे खुद में। I understand that nothing can grow और इन्वॉल्व विदाउट मूवमेंट। तो ये मूवमेंट डेफिनेटली लेंगे, कुछ ना कुछ आगे बढ़ेंगे और चेंज लेकर आने की कोशिश करेंगे। फॉरगिवनेस, ये माफ़ी मांगेंगे जो भी इसने किया है ना पास्ट में, क्योंकि पास्ट को चेंज नहीं कर सकते, लेकिन अब चेंज ला के आपसे माफ़ी मांग के चीज़ों को ठीक कर सकते हैं। Gratitude, I am thankful for all, for this life and the opportunities that it present. Definitely gratitude feel करेंगे ये और डेफिनेटली चेंज लेकर आने की कोशिश करेंगे, ठीक है। पॉजिटिव चेंजेस इसके खुद की लाइफ में भी आएंगे और ये आपके साथ भी एक नई शुरुआत करेंगे with full of positive mind, ठीक है। इस तरह से मैं देख रही हूँ। अभी फ़िलहाल कुछ मैसेजेस देख लेते हैं, क्या मैसेज देंगे ये पर्सन आपको यहाँ से। ओ वाह, लगता है बहुत सारे मैसेजेस देने हैं इसको आपको। चलिए, नहीं तो कुछ ज़्यादा ही मैसेजेस आ गए हैं, इतने सारे नहीं पढ़ सकते हम, तो इनको पढ़ लेते हैं, ठीक है। Holding your hand is the most awesome feeling in the world. तो आपका हाथ पकड़ना बहुत ऑसम फीलिंग है इस पर्सन के लिए। I never saw a person like you in my life. तो आप जैसा पर्सन भी नहीं देखा इसने। And I haven't given up, तो ये गिव अप नहीं करेंगे। I want you in my arms. And distance only separates our bodies but never our hearts. I want to marry you, my love. Hmm. I'm coming back. Please be patient. I am scared I'll lose you. And divine timing is working for us. I may not be always there with you, but I will, sorry, I may not be always there with you, but I will always be there for you. It was my fault, but I blamed you. तो गलती इसकी थी, लेकिन इसने ब्लेम आप पर किया। If I could be with anyone in the world, I would still choose you. Life is beautiful because of you. Please don't give up on me. I like to peep your social media just to see your face. इसको आपका सोशल मीडिया भी ये लोग, ये जो पर्सन है, स्टॉक करते हैं ताकि आपका चेहरा देख सकें। I have so much regret, और रिग्रेट का तो कार्ड भी था। I don't know how to express my love to you, so I keep it inside. And I had a dream of you last night. तो इसको आपका ड्रीम भी आया था लास्ट नाइट, ठीक है। तो ये कुछ मैसेजेस थे जो आपके पर्सन आपको देना चाह रहे थे और उनकी करंट एनर्जी एंड फीलिंग्स आपके लिए। आई होप कि ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई होगी, आपको पसंद आई होगी। अगर रीडिंग रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।